इस वक्त हमारे साथ स्निग्धा के फादर हैं, आइए उनसे बात करते हैं और जानते हैं कि किस तरह की प्रॉब्लम्स या किस तरह का स्ट्रगल उन्होंने फेस किया। सर, जब आपको पता चला कि स्निग्धा को इतनी बड़ी बीमारी है तो क्या क्या महसूस किया आपने?
पहले तो उस समय इस बीमारी के बारे में कुछ पता ही नहीं था, कुछ नॉलेज नहीं था, कुछ पता ही नहीं था कि ये क्या बीमारी है और आगे जाके इसमें क्या क्या परिस्थितियाँ और परेशानियाँ आ सकती हैं।
नॉलेज नहीं थी जी। हम्म।
उस समय तो हम लोग की एज भी कम थी, तो कुछ अंदाज़ा ही नहीं था कि क्या होने वाला है आगे हमारे साथ।
हम्म। बहुत कम रही होगी।
बट ये है कि डॉक्टर्स ने बताया कि एक लाइलाज बीमारी है और दुनिया में इस समय इसका कोई भी इलाज नहीं है और सिर्फ ब्लड ट्रांसफ्यूजन ही हो सकता है और इन पेशेंट्स की एज बहुत ज़्यादा नहीं होती है।
हम्म। ओ गॉड। हम्म।
उस समय के हिसाब से डॉक्टर्स के ने जो बताया कि अराउंड सोलह सत्रह अठारह इससे मैक्सिमम प्रिडिक्शन किया कि मैक्सिमम एज यही जा रही है।
अच्छा। उन्होंने जो प्रेडिक्शन किए होंगे। हम्म।
तो खैर अब ऊपर वाले ने जो प्रॉब्लम दिया उसको फेस करना था, तो बहुत ज़्यादा मैच्योरिटी भी उस समय नहीं थी और बस ब्लड ट्रांसफ्यूजन स्टार्ट हुआ, प्रॉब्लम तो खैर फेस पूरे।
तो वो आपके लिए बहुत शॉकिंग। एक एक फैमिली को फाइनेंशियली, इकोनॉमिकली, आपको मेंटली और मतलब बहुत इसका असर हो, हुआ होगा आपकी फैमिलीज पे।
अब देखिए ये जो बीमारी है इसमें सही रूप में देखा जाए तो वास्तव में मेन तो फाइनेंशियल प्रॉब्लम आती है, जो कि बहुत बड़ा एक प्रॉब्लम है।
हम्म। हम्म।
एक बच्चे को गोरखपुर से पीजीआई ले जाके हर पंद्रह दिन में ट्रांसफ्यूजन करना, दवा, उस समय बाकी और कोई सपोर्ट भी नहीं मिलता था, ना कोई गवर्नमेंट सपोर्ट, ना कहीं और कोई सपोर्ट।
ले जाना। हम्म।
बाकी चूँकि समस्या जब ज़्यादा किसी के साथ आती है तो लोग वैसे भी पीछे हट जाते हैं।
लोग भी पीछे हट जाते हैं।
जी हाँ, जी हाँ।
हम्म जी, ये तो है।
तो अब समस्या ये है कि फाइनेंशियल प्रॉब्लम, फिजिकल प्रॉब्लम और सबसे ज़्यादा मेंटल प्रॉब्लम, उस चीज़ को।
हम्म। हम्म, उसके बाद भी आपने स्निग्धा को इतना सपोर्ट किया, ये सच में बहुत बड़ी बात है। हर मैं तो यही कहूँगी कि समाज के हर माता पिता को इनसे एक शिक्षा लेनी चाहिए और हर सब बच्चों को सपोर्ट करना, क्योंकि स्निग्धा अब मेरे ख्याल से विद इन अ ईयर हमें जे आर एफ भी क्वालिफाई करके दिखाएंगे और वो खुद स्टेबल हो जाएंगे और फिर वो उन अपने जैसे या और लोगों की मदद भी करेंगे। जी सर, बताइए।
जी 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 जी।
तो एक मैसेज अगर आप क्या लोगों को देना चाहते हैं कि लोग कैसे सपोर्ट करें या किस तरह का?
तो सपोर्ट देखिए ऐसा है कि मेन तो जो है एक मेंटल सपोर्ट जो है वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि आदमियों को जब ये जब एक परिवार जो कि दुखी और एक परेशानी के साथ गुजर रहा है, उसको एक मानसिक सपोर्ट अगर मिल जाए, एक बहुत बड़ा सपोर्ट होता है।
वो बहुत ज़रूरी है। जी बिल्कुल। मिल जाए। जी।
ठीक है। और साथ में एक थोड़ा सा, चूँकि सबसे बड़ी समस्या इन लोगों के साथ आती है, चूँकि महीने में चार यूनिट ब्लड की ज़रूरत पड़ती है और ब्लड किसी फैक्ट्री में मैन्युफैक्चरिंग नहीं किया जा सकता है, तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन का अवेयरनेस, चूँकि एक बार ब्लड देने के तीन महीने के अंदर जो है आप दोबारा तीन महीने के बाद फिर दोबारा ब्लड दे सकते हैं।
जी, वो हमारे अंदर ही बनेगा।
एक नॉर्मल खाने पीने से ब्लड की क्वांटिटी बॉडी के अंदर एच बी लेवल कंप्लीट हो जाता है, बट इन बच्चों के अंदर जो है ब्लड बनता ही नहीं है, इसलिए ब्लड डोनेशन का अवेयरनेस एक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
कंप्लीट हो जाता है। बनता ही नहीं है। बहुत ज़रूरी है।
दूसरी चीज़ मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारे देश में जैसे साइप्रस एक कंट्री है जिसने थैलेसीमिया को पूरी तरीके से इरेडिकेट कर दिया अपने देश के अंदर।
ओह!
और ये एक बहुत बड़ा एक मैसेज है और बहुत बड़ा एक जो है एक हम लोगों के लिए एक सबक है कि हम लोग अपने देश में भी ये काम कर सकते हैं और करना चाहिए।
बहुत बड़ा स्टेप है। हम्म। क्योंकि हमारी पॉपुलेशन वैसे ही बहुत ज़्यादा है तो हम अगर आएँगे तो बहुत कम हो सकती है ये चीज़ें।
एक्चुअली मेन प्रॉब्लम ये है कि इस बीमारी की वजह से एक पूरा परिवार, बच्चा तो एक बीमारी से ग्रसित होता है, लेकिन उसका पूरा परिवार पूरी तरीके से मानसिक, आर्थिक और शारीरिक रूप से बहुत बुरी तरह।
परिवार उससे
और सबसे बड़ी बात कि अभी 2016 के बाद चूँकि डिसेबिलिटी एक्ट में आने के बाद सारे खर्चे सरकार गवर्नमेंट उठाती है, तो ये गवर्नमेंट और जो एक आम आदमी की रेवेन्यू के ऊपर बहुत बड़ा एक बोझ बनता है।
गवर्नमेंट उठा रही है।
तो इसको इरेडिकेट करने के लिए मैं एक जो है एक मुहिम चलाना चाहता हूँ और मैं चाहता हूँ एक जागरूकता फैले ताकि थैलेसीमिया का समूल नाश किया जा सके इस देश के अंदर।
हम्म। हम्म।
हमारे देश को थैलेसीमिया मुक्त बनाने का एक अभियान चलाने की मेरी इच्छा है, जिसमें हम राष्ट्रीय स्तर पर ये चाहते हैं कि एक नियम बने, जैसे हमारे देश में शादी के वक्त जो है कुंडली मिलान किया जाता है, उसी वक्त अगर ये चेतना लोगों के अंदर आ जाए कि कुंडली मिलान के साथ ही साथ रक्त का मिलान, रक्त का टेस्ट, ताकि दो जो है कैरियर, दो कैरियरों की शादी ही ना होने पाए, दो कैरियर की शादी।
मिलान किया जाता है। ये आपने बहुत बड़ी बात कह दी। जी, ताकि वैसे बच्चे ही फिर नहीं बॉर्न ले पाएँगे।
जी जी जी, तो दो कैरियर की शादी होने से एक मेजर पेशेंट, हाँ
जी। क्योंकि हम बहुत सारे डिसीज़ के बारे में जागरूकता फैला रहे हैं, लेकिन इसके बारे में अभी भी कहीं ना कहीं उतना जागरूकता नहीं है।
जी, बहुत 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 कमी है।
तो जो लोग देख रहे हैं मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगी कि, कि आप इसके बारे में थोड़ा जानकारी लें ताकि तो दो जो कैरियर्स होते हैं वो ना मिले, ताकि ऐसे लोग ना बॉर्न ले पाएँ।
जी, और दूसरा एक मैं ये चाहता हूँ कि भारत का स्वास्थ्य मंत्रालय एक के लेवल तक अपनी बात हम पहुँचाए, भारत सरकार तक अपनी बात पहुँचाए कि प्रेगनेंसी, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी जो है, जो कुछ टेस्ट डॉक्टर्स कराते हैं, उनके एक ऐसी पॉलिसी आ जाए कि थैलेसीमिया डिटेक्शन टेस्ट ये कंपलसरी कर दिया जाए डॉक्टर्स के लिए, खासकर गायनेकोलॉजिस्ट के लिए, ताकि वो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी चार से आठ हफ्ते के अंदर ही अगर डिटेक्ट हो जाए कि थैलेसीमिया मेजर जो है फिटस है अगर, तो उसको अबॉर्ट किया जा सके।
हम्म। टेस्ट जी। हम्म पहले ही। हम्म। बच्चे को है। हम्म।
ये एक बहुत बड़ा रास्ता होगा थैलेसीमिया को अपने देश में कंट्रोल करने का।
हम्म। हम्म कंट्रोल करने का। तो ये हमारे साथ स्निग्धा के फादर थे और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने इनकी बातें सुनी होगी और आप सपोर्ट करेंगे और जो इनका मिशन है या जो ये समाज में चेंज लाना चाहते हैं वो हम अप्लाई कर पाएंगे।